Welcome to Current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम congress से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स को कंप्लीट करने वाले हैं। आज ये हिस्ट्री की आठवीं क्लास है। इससे पहले सात क्लासेस आ चुकी हैं। अगर आप लोगों ने उनको नहीं देखा तो आप लोग उसको भी देखिए। इसके अलावा इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को Kumar Gaurav Sir का brahmastra batch ऑनलाइन रिवीजन कराया जा रहा है और यहाँ पर पॉलिटी और बायोलॉजी कंप्लीट की जा चुकी है, जिसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग उसको भी देखिए। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पिछली क्लास में हमने वायसराय कंप्लीट किया था, उसमें दो यहाँ पर बचे हुए हैं। पहला है वेवेल, इनका कार्यकाल 1944 से 1947 तक रहा। इनके कार्यकाल में शिमला सम्मेलन जो कि 1945 में हुआ था और इन्हीं के टाइम पर कैबिनेट मिशन भारत आया था, जिसमें तीन सदस्य थे। पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे और एवी अलेक्जेंडर और क्रिप्स यहाँ पर इसके तीन मेंबर थे यहाँ पर कैबिनेट मिशन के, और ये वेवेल के टाइम पर आया था। नेक्स्ट है माउंटबेटन, इनका कार्यकाल 1947 से 1948 तक रहा। माउंटबेटन ब्रिटिश भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और आज़ाद भारत के पहले यहाँ पर वायसराय थे। ब्रिटिश भारत के अंतिम वायसराय और आज़ाद भारत के पहले वायसराय यहाँ पर माउंटबेटन थे। इन्हीं के टाइम पर रेड ग्लिफ रेड क्लिफ आयोग का गठन किया गया, जिसके तहत भारत और पाकिस्तान की सीमा का निर्धारित किया गया था। 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हो गया, इन्हीं के टाइम पर हुआ था। और इन्होंने 3 जून भारत और पाकिस्तान अलग राष्ट्र होंगे इसकी घोषणा माउंटबेटन प्लान के तहत की गई थी। और जब भारत आज़ाद हो गया तो ये भारत के पहले वायसराय बने। इसके अलावा स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम भारतीय वायसराय सी राजगोपालाचारी बने थे। नेक्स्ट है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, यहाँ पर इनको देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ आंदोलन हैं, उनके समय में यहाँ पर कौन गवर्नर जनरल और वायसराय थे, इनको देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कैनिंग यहाँ पर थे। 1905 में स्वदेशी आंदोलन जब चला तो कर्जन यहाँ पर थे। और 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड चेम्सफोर्ड यहाँ पर था। 1920 में असहयोग आंदोलन के टाइम पे चेम्सफोर्ड था। 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन इरविन के टाइम पर हुआ था। 1942 में भारत छोड़ो लिनलिथगो यहाँ पर वायसराय था। आप लोग इसको ध्यान रखें। यहाँ पर एक इल्बर्ट बिल है जो कि रिपन के टाइम पर आई थी, इल्बर्ट बिल विवाद। पहले यहाँ पर क्या होता था कि न्यायपालिका में भारतीय न्यायाधीश केवल भारतीय मामले सुनवाई करेंगे, ऐसा होता था, और यूरोपियन न्यायाधीश सभी प्रकार के केस की सुनवाई कर सकते थे। यहाँ पर भेदभाव था क्योंकि भारतीय जो लोग थे ये ब्रिटिश के जो आदमी थे उनका केस कोई सुन नहीं सकते थे। तो यहाँ पर रिपन ने इल्बर्ट बिल लाया, जिससे यहाँ पर भेदभाव को अंत करना था।
जब ये लेके आए तो यहाँ पर इसका विरोध हुआ और यूरोपियन लोगों ने यहाँ पर इसका विरोध किया और इसको वाइट रिवोल्ट और श्वेत विद्रोह भी कहा गया, क्योंकि अगर भारतीय लोग अंग्रेज़ों की मामले सुनते रहेंगे तो इनको इन्फीरियर महसूस हो रहा था, तो इसीलिए इन्होंने विरोध किया। तो ये था इल्बर्ट बिल विवाद। अब हम देखते हैं कांग्रेस के बारे में, यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, इनको देख लेते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कांग्रेस से पहले कुछ यहाँ पर संस्थाएं थीं, उनको पहले देख लेते हैं। एक तरफ संस्था का नाम लिखा हुआ है, दूसरी तरफ स्थापना और संस्थापक। पहला है लैंड होल्डर सोसाइटी, जो कि जमींदारों के हित की रक्षा के लिए बनाई गई थी। 1838 में इसको द्वारिकानाथ टैगोर ने बनाया था। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1851 में राधाकांत देव के द्वारा यहाँ पर अध्यक्षता इसकी की गई थी। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, ये एग्जाम में बहुत बार पूछता है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना 1866 में दादा भाई नौरोजी ने लंदन में किया था। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में महादेव गोविंद रानाडे ने किया था। इंडियन लीग की स्थापना 1875 में शिशिर कुमार घोष ने की और शिशिर कुमार घोष की पत्रिका है अमृत बाजार। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में यहाँ पर 1876 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था और ये कांग्रेस से पहले की कांग्रेस है। नेक्स्ट है मद्रास महाजन सभा 1884 में वी राघवाचारी, सुब्रमण्यम अय्यर और आनंद चार्लू ने यहाँ पर इसकी स्थापना की। नेक्स्ट है बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में बदरुद्दीन तैयब जी और केरी तैलांग फिरोज शाह मेहता ने किया था। अब कांग्रेस की बात कर लेते हैं। कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को हुई थी। कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने की थी और ये स्कॉटलैंड के रहने वाले थे। ए ओ ह्यूम की जीवनी विलियम वेडकर यहाँ पर वेडरबन ने यहाँ पर लिखा था। ए ओ ह्यूम कांग्रेस के महासचिव रहे 1885 से 1906 तक, लेकिन ये कांग्रेस के अधिवेशन जो होते थे उनके अध्यक्ष कभी नहीं रहे। A O Hume ex civil servant थे। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम यहाँ पर दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर रखा गया था। पहला अधिवेशन कांग्रेस का 1885 में हुआ, जिसके अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। ये अधिवेशन तेजपाल संस्कृत कॉलेज बॉम्बे में हुआ था। यहाँ पर बहत्तर लोगों ने पार्टिसिपेट किया और पहले ये ये जो सम्मेलन है ये पूना में होना था, लेकिन बाद में ये बॉम्बे शिफ्ट हो गया था। उस समय वायसराय डफरिन था और भारत के सचिव यहाँ पर क्रॉस थे। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट यहाँ पर दिए गए थे। पहला है, कांग्रेस डफरिन के मस्तिष्क की उपज है। ये लाला लाजपत राय ने कहा, क्योंकि जो कांग्रेस है ये डफरिन के टाइम पर बनी थी, तो इसको लाला लाजपत राय ने कांग्रेस डफरिन के मस्तिष्क की उपज है ये कहा। कांग्रेस तीन दिन का तमाशा है, ऐसा अश्विनी कुमार दत्त ने कहा, क्योंकि जो कांग्रेस के सम्मेलन है ये तीन दिन तक चलते थे और ये बाद में पूरा साल तक ऐसे ही रहते थे, तीन दिन सम्मेलन करते थे, तो यहाँ पर बहुत धूम धड़ाका होता था, तो इसीलिए इन्होंने इन्होंने कहा कि कांग्रेस तीन दिन का तमाशा है। कांग्रेस का महल भरभरा कर गिरने वाला है, ऐसा कर्जन ने बोला। यदि वर्ष में एक बार मेढक की तरह टटराएं तो हम कुछ भी नहीं मिलेगा, ऐसा बाल गंगाधर तिलक ने कहा, क्योंकि जो कांग्रेस के अधिवेशन होते थे ये एक दो दिन होते थे, तीन चार दिन बस एक बार होता था, तो ऐसा इन्होंने कहा कि एक दिन अगर हम लोग मेहनत करेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं होना वाला है। तो इन्होंने कहा यदि वर्ष में एक बार मेढक की तरह हम टटराएँ तो हमें कुछ भी हासिल नहीं होगा। नेक्स्ट है, कांग्रेस जब बनी तो यहाँ पर दो सिद्धांत यहाँ पर आए थे। पहला है सेफ्टी वाल्व थ्योरी, जिसको लाला लाजपत राय ने दिया और इन्होंने इसका प्रकाशन यंग इंडिया ने यंग इंडिया में किया था। इस सिद्धांत के तहत यहाँ पर कुकर जो है भारत है, दाल असंतोष है और सीटी कांग्रेस है, आग इंग्लैंड है। अगर यहाँ पर भारत में देखो असंतोष पैदा होगा तो यहाँ पर कांग्रेस जो है ये इंग्लैंड में आग लगा दे दी लगा देगी, ऐसा सेफ्टी वाल्व थ्योरी के तहत इन्होंने समझाया था। तड़ित चालक का सिद्धांत, लाइट कंडक्टर जो है ये गोपाल चंद्र गोखले ने दिया। इन्होंने कहा कि कांग्रेस अर्थ है, अगर यहाँ पर अंग्रेज शासन में असंतोष होगा तो बिजली की तरह भारतीय इस पर टूट पड़ेंगे। नेक्स्ट है, कांग्रेस के कुछ महत्वपूर्ण अधिवेशन हैं, इनको देख लेते हैं। यहाँ पर जो इनका अधिवेशन है अठारह सौ छियानबे में कलकत्ता में हुआ और ये यहाँ पर इस समय रहमतुल्लाह इसके अध्यक्ष थे। अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ और यहाँ पर पहले अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूल बने थे। अठारह सौ सत्तासी में मद्रास में सम्मेलन हुआ जिसके अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। अठारह सौ अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में सम्मेलन हुआ जिसके अध्यक्ष दादा भाई नेहरू जी थे। अठारह सौ पचासी में बॉम्बे में पहला सम्मेलन हुआ था जिसके अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी यहाँ पर थे। और 1924 में बेलगांव सम्मेलन यहाँ पर हुआ था जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी थे। नागपुर में 1920 में सम्मेलन हुआ। लखनऊ में 1916 में सम्मेलन हुआ था जिसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस का सम्मेलन हो गया था और गरम दल और नरम दल ये भी साथ में आ गए थे, जो कि सूरत अधिवेशन में अलग हो गए थे। ये 1916 के अधिवेशन में यहाँ पर लखनऊ में हुआ था, उसमें एक साथ आ गए थे, जिसकी अध्यक्षता यहाँ पर मजूमदार ने किया था।
1911 में यहाँ पर जन गण मन यहाँ पर अपनाया गया था, इसी सम्मेलन में गाया गया था। सूरत अधिवेशन 1907 में हुआ, जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी और यहीं पर कांग्रेस का जो गरम दल और नरम दल ये अलग हो गए थे। 1905 में बनारस अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। यहाँ पर स्वदेशी अपनाया गया था। नेक्स्ट है कांग्रेस का जो अधिवेशन है 1940 से 1945 तक, यहाँ पर अध्यक्षता मौलाना आज़ाद ने किया था और ये सबसे ज़्यादा कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले हैं। 1948 में पट्टाभी सीतारमैया ने यहाँ पर कांग्रेस की अध्यक्षता की। 1925 में कानपुर में सम्मेलन हुआ और यहाँ पर 1925 में जो सम्मेलन हुआ था यहाँ पर सरोजिनी नायडू इसकी अध्यक्ष थी। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने किया था और यहीं पर इन्होंने झंडा फहराया था और 26 जनवरी को इन्होंने झंडा फहराया था, इसीलिए हम लोग 26 जनवरी को अपना गणतंत्र दिवस मनाते हैं। 1931 में कांग्रेस का अधिवेशन कराची में हुआ, जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और यहीं पर महात्मा गांधी को काले झंडे दिखाए गए थे। 1938 में हरिपुरा अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने किया था और इसी के बाद उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी अधिवेशन होना था, जिसमें सुभाष चंद्र बोस और पट्टाभी सीतारमैया खड़े थे। सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पर इनको पट्टाभी सीतारमैया को हरा दिया था, जो कि महात्मा गांधी के कैंडिडेट थे, लेकिन गांधी जी ने असंतोष प्रकट किया था, तो इसके बाद सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पर इस्तीफा दे दिया कांग्रेस से और उसके बाद इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक अपनी अलग से पार्टी बनाई थी सुभाष चंद्र बोस ने। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। अब आगे से ये सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें।